हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो।
तो दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में धन योग या राजयोग है? ऐसा कौन सा रत्न है जो आपका भाग्य उदय करवा सकता है? कहीं आपकी कुंडली में मांगलिक दोष या कोई कालसर्प दोष या कोई ऐसा दोष तो नहीं? इन सभी बातों का जवाब आपको मिलेगा भृगु पत्रिका में। भृगु पत्रिका में इन सभी बातों के साथ साथ आपको मिलेगा 10 साल का आपका भविष्य फल भी, और ये सभी कुछ मिलेगा सिर्फ 501 रुपए में। तो दोस्तों, आप अभी मंगवा सकते हैं अपने खुद के लिए या अपने परिवार के सदस्यों के लिए ये भृगु पत्रिका, वो भी डिजिटल फॉर्म में। जस्ट इसको मंगवाने के लिए क्लिक कीजिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर। तो,
तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को हम चेक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स काफी थिक हैं, काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर नजर आ रही हैं। आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर, कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं आपको लगभग इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव के होते हैं। और अगर देखा जाए इनकी फिंगर्स की थिकनेस को, तो यहां से आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी थिक नजर आ रही हैं, जो इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। अगर हम लंबाई की बात करते हैं तो यहां पर इनकी सूर्य फिंगर की लंबाई काफी ज्यादा नजर आ रही है। अगर हम कंपेयर करें बृहस्पति फिंगर के साथ तो बृहस्पति फिंगर से थोड़ी ज्यादा लंबाई में सूर्य फिंगर, लेकिन बृहस्पति फिंगर भी बहुत ज्यादा शॉर्ट नहीं है। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी रहेंगी। इनकी सूर्य फिंगर ज्यादा लंबाई में होती है, ऐसे नेटिव का सोशल सर्कल भी काफी अच्छा बन जाता है और ऐसे व्यक्ति काफी अच्छे फेमस होते हैं अपनी सोसाइटी में, काफी अच्छा इनका फेम भी रहता है और साथ ही साथ थोड़े से एडवेंचरस एंड रिस्क टेकर रहते हैं। जिनकी यह फिंगर लंबाई में होती है, रिस्क लेने से ऐसे नेटिव नहीं घबराते। और अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो यहाँ पर यह मीडियम साइज में है, लेकिन बृहस्पति माउंट और फिंगर दोनों ही स्ट्रांग नजर आ रहे हैं, जिस वजह से स्पिरिचुअल टाइप की नेचर इनकी, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी और काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। अगर हम बात करें शनि फिंगर की तो आप देख सकते हैं शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव काफी मेहनती नेचर के रहते हैं और अपनी लाइफ में अपनी इसी क्वालिटी की वजह से काफी अच्छी प्रोग्रेस पाने में भी कामयाब रहते हैं।
बात करते हैं कि मरकरी फिंगर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की लंबाई को। सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुँचती हुई यह मरकरी फिंगर इंडिकेट करती है काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को। ऐसे नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स तो अच्छे रहते हैं, साथ ही साथ कैलकुलेशंस करने की कैपेबिलिटी और बिजनेस एक्यूमेन भी अच्छा होता है। और अगर देखा जाए यहाँ पर आपको एक हल्का गैप नजर आएगा इन दोनों फिंगर्स के बीच में, जो दर्शाता है काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर को। ऐसे नेटिव थोड़े से जिद्दी स्वभाव के भी हो सकते हैं। और अगर हम देखें इनकी फिंगर्स की जो यहाँ पर बेस फैलेंजेस हैं, यहाँ पर बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे। आप देख सकते हैं बिल्कुल आपस में सटी हुई फिंगर्स हैं, जो यहाँ पर इनकी काफी अच्छी मनी मैनेजमेंट को भी दर्शाती है। ऐसे नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफी अच्छी रहती है और ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में धीरे-धीरे कर कर काफी अच्छा धन अक्युमुलेट करने में भी कामयाब रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक हमने देखा इनकी फिंगर्स को, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका गुरु माउंट, शनि माउंट और सूर्य माउंट। इन तीनों माउंट्स को तो काफी अच्छी स्पेस मिल पा रही है। यहां से यह रेखा जो बन रही है थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक रही है, जिस वजह से मरकरी माउंट को थोड़ी सी स्पेस कम मिल पा रही है, थोड़ी सी शाई नेचर ऐसे नेटिव की रह सकती है जिनका मरकरी माउंट लो सेट हो। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो वीकनेस नहीं है कोई भी, क्योंकि मरकरी माउंट के ऊपर ना तो कोई नेगेटिव चिन्ह है, ना ही ये माउंट दब रहा है। यह माउंट काफी ऊपर को उठा हुआ है। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है उभरा हुआ है, जिस वजह से ऐसे नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहता है और कम्युनिकेशन स्किल्स को भी बल मिलता है इस तरह का जो मरकरी माउंट होने की वजह से। अगर हम बात करें सूर्य माउंट की, आप देख सकते हैं यह माउंट अंदर की तरफ दब रहा है। अगर हम कंपेयर करें इस मरकरी माउंट से, आप कंपेयर कर सकते हैं यह कितना ऊपर की तरफ उठा हुआ और यह माउंट इस एरिया से अंदर की तरफ आपको दबता हुआ नजर आएगा, जिस वजह से नेटिव को बहुत ज्यादा यश नहीं मिल पाता। यहाँ पर फेम अच्छा रहेगा, पहचान सोसाइटी में अच्छी रहेगी, क्योंकि एक लंबी सूर्य रेखा यहाँ से लगभग शुरू हो रही है जो यहाँ पर आपको ऊपर तक नजर आएगी। उसके साथ साथ कुछ और रेखाएं, ऐसी रेखाएं होने से नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा रहता है, मल्टीटास्किंग होती है इनकी पर्सनालिटी। और यहाँ से यह रेखा शुरू हो रही है लगभग 45 के आसपास की, इससे काफी अच्छा सोशल सर्कल बन पाएगा। लेकिन बहुत ज्यादा यश नहीं मिलता वो नजर आ रहा है, क्योंकि सूर्य माउंट दब रहा है। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को यश में थोड़ी सी कमी आती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में रिवार्ड इनको नहीं मिल पाता।
अब बात करते हैं इनकी शनि माउंट की। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है शनि का एरिया कहलाता है और अगर शनि माउंट दब रहा हो तो नेटिव को काफी मेहनत भी लाइफ में करनी पड़ती है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन फॉलो करने वाले होते हैं, डिसिप्लिन में रहने वाले होते हैं और मेहनती होते हैं और यही क्वालिटी इनकी लाइफ में इन्हें बहुत अच्छी प्रोग्रेस भी देती है। लेकिन यहाँ पर मेहनत ज्यादा रहेगी और उसके अकॉर्डिंग रिवार्ड जो है वो शनि रेखा की वजह से मिलता है। लेकिन शनि रेखा को अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो आपको नजर आएगा कि इनकी शनि रेखा काफी स्ट्रांग है। यहाँ से आप देख सकते हैं यह रेखा नीचे से ऊपर की तरफ चलती है, जो आपको इस एरिया में आके मर्ज होती नजर आएगी इनकी हार्ट लाइन में, और इस रेखा को कुछ और रेखाएं क्रॉस कर रही हैं। इस वजह से ups and downs, financial ups and downs का सामना भी इनको 45 की एज तक करना पड़ सकता है। उसके बाद अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी भाग्य रेखा इनके हाथ में है। भाग्य रेखा को सपोर्ट करने की वाली एक और रेखा जो स्पाउस यानी कि पार्टनर की सपोर्ट को दर्शाती है, काफी अच्छी सपोर्ट ऐसे नेटिव को पार्टनर की भी मिलती है। लेकिन स्ट्रेस लाइंस मौजूद होने की वजह से अप्स एंड डाउन्स थोड़े से रहते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें इनके गुरु माउंट की, तो आप देख सकते हैं जो गुरु माउंट है इनका काफी ऊपर की तरफ उठा हुआ नजर आ रहा है और उभरा हुआ बृहस्पति माउंट नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे नेटिव की नॉलेज बहुत अच्छी रहती है जिनका यह एरिया जिसको मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, यह बृहस्पति माउंट है। अगर यह ऊपर की तरफ उठा हुआ है और खासतौर पर इनकी तो हार्ट लाइन भी इसी एरिया तक पहुंच रही है, तो ऐसे व्यक्ति दिल से स्पिरिचुअल होते हैं, दिखावे की स्पिरिचुअलिटी इनको पसंद नहीं होती और दूसरों की मदद करने वाली नेचर, स्पिरिचुअल टाइप की सिंपैथेटिक नेचर, क्योंकि यह जो रेखाएं आपको नजर आ रही होंगी इन रेखाओं को हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसी रेखाएं हाथ में मौजूद हैं, इसकी वजह से बहुत ही सिंपैथेटिक नेचर, दूसरों की मदद करने वाली नेचर इनकी रहने वाली और काफी अच्छी ज्ञानवान टाइप की पर्सनैलिटी इनकी मैं यहां पर देख पा रहा हूं। ऐसे व्यक्ति दूसरों को एजुकेट कर सकते हैं और इनकी खुद की नॉलेज बहुत अच्छी रहती है और इन्हें जरूर अपनी विद्या का दान करना चाहिए जिनका बृहस्पति अच्छा हो, ताकि और ज्यादा लाइफ जो है कंफर्टेबल रहे और बेहतर लाइफ रहे। अब आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन को। हार्ट लाइन में आपको यहाँ पर एक इस तरह का विष्णु सिंबल क्लियरली बनता हुआ नजर आएगा। एक विष्णु सिंबल जिनकी हार्ट लाइन के अंत में बनता हो, ऐसे नेटिव की लाइफ में तरक्की के चांसेस बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। लेकिन अगर ऐसा नेटिव हाथ में कंप्लीट विष्णु साइन बन रहा हो, गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करे, तब लाइफ में बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं, परेशानी आ सकती हैं। इसीलिए जिनके हाथ पर यह विष्णु सिंबल बनता है उन्हें हमेशा यही राय देता हूं, सजेस्ट करता हूं कि गलत तरीके से कभी भी धन कमाने की कोशिश ना करें। लाइफ में अच्छे रास्ते पर चलते हुए फेयर मीन से धन कमाएँ, आपकी लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की आपको ज़रूर मिलने वाली है। और ओवरऑल देखा जाए, इनकी हार्ट लाइन सीधा गुरु माउंट तक पहुँच रही है। यह जो एरिया है बृहस्पति माउंट का, जुपिटर माउंट का है, यहाँ तक इस रेखा पहुँचना इंडिकेट करता है। बहुत ही लॉयल पर्सनैलिटी रहती है ऐसे व्यक्ति की और बहुत ही ऑनेस्ट होते हैं ये लोग। और ओवरऑल अगर देखा जाए, इनकी हार्ट लाइन में कर्व काफ़ी अच्छा है, जिस वजह से इमोशनल नेचर भी रहेगी। और साथ साथ यहाँ पर यह रेखा थोड़ा सा ओवरलैप शो कर रही है इस एरिया में आकर, तो इस तरह की ओवरलैपिंग यहाँ पर होना हार्ट को लेकर, हार्ट की हेल्थ को लेकर थोड़ी परेशानियाँ दे सकती हैं, लेकिन लगभग 60 के आसपास की एज में। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। आप देख सकते हैं माइंड की लाइन किस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट है और कोई भी मेजर इशू इनकी माइंड की लाइन नहीं दर्शा रही और लाइफ लाइन से छोटी एज से यह रेखा अलग हो रही है। आप देख सकते हैं यह दोनों रेखाएँ इस एरिया से ही अलग हो रही हैं। ट्वेंटी के आसपास की एज से माइंड लाइन अपना रास्ता तैयार कर रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव छोटी एज से ही इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, अपने सभी डिसीजंस खुद से लेना शुरू कर देते हैं जब इस तरह की माइंड लाइन हो। माइंड काफी शार्प रहेगा, कोई भी मेजर इशू नहीं, थोड़ी सी एंग्जाइटी हो सकती है इन्हें, वो इन रेखाओं की वजह से, जो रेखाएँ इनकी माइंड लाइन को क्रॉस कर रही हैं, इस तरह की रेखाएँ होने से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत आ सकती है, लेकिन कोई बड़ी प्रॉब्लम इनकी माइंड की लाइन इंडिकेट नहीं कर रही। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी लंबाई में है और लगभग यहाँ पर 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएँ इनकी लाइफ लाइन से। यह जो लाइफ लाइन आप देख सकते हैं लगभग पूरी हथेली को कवर करती हुई बहुत ही अच्छी लाइफ लाइन इनके हाथ में नजर आ रही है। कुछ बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं है, कुछ माइनर स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर आप देख सकते हैं, छोटी-छोटी स्ट्रेस लाइंस हैं जिनकी वजह से माइनर स्ट्रेस आ सकता है, लेकिन कोई बड़ी दिक्कत यहाँ पर नजर नहीं आ रही। और काफी अच्छी प्रोग्रेस इनको इन ऑफशूट्स की वजह से भी मिलने वाली है। यह ऑफशूट्स 50 और 55 के आसपास की एज में इन्हें काफी अच्छी प्रोग्रेस देने में कामयाब रहेंगे। काफी अच्छी डिजायर्स फुलफिल होती हैं नेटिव की जब इस तरह के ऑफशूट्स ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आए। अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, तो चंद्र माउंट का जो एरिया बिल्कुल क्लियर है। यहाँ से रेखाएँ ऊपर की तरफ उठ रही हैं, यह रेखाएँ ट्रैवल लाइंस कहलाती हैं। लाइफ में लंबी दूरी की यात्राएँ करने के चांसेस भी ऐसे नेटिव को कई बार मिलते हैं। और अगर हम बात करें इनके शुक्र माउंट की, वीनस माउंट का जो एरिया है लगभग यहाँ पर फ्लैट शेप में नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ उठा हुआ यह एरिया नहीं है। और कुछ बारीक रेखाएँ जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं वो यहाँ पर मौजूद है, लेकिन बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लाइंस नहीं है, इस वजह से बड़ी परेशानी तो नहीं, लेकिन थोड़ी वरीज फैमिली की तरफ से मिलने की संभावनाएँ यह वीनस माउंट इंडिकेट कर रहा है। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में।
और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।